शतरपूर जिले में मंगलवार को सिविल लाइन थाना के सुल्तानुल हिंद मस्जीद में बम होने का खत मिला। पताय जा रहा है कि किसी अग्यात शक्स ने मस्जीद में बम होने का एक पत्र छोड़ा था। इस मामले के सामने आने के बाद मौके पर भारी पुलिस बल बम निरोधक दस्ता और डॉग स्कौाइट की टीम पहुची थी लेकिन जो बात सामने आई वो हैरान करने वाली है। दरसल बम निरोधत दस्ता और डॉग स्क्वाइट की टीम मस्जिद परिसर में बम की तलास में जुट गई थी, इसके साथ ही CSP साहिद भारी पुलिस बल भी मौके पर पहुचा था, जिसके बाद मस्जिद परिसर में गहन जांच की गई, हलाकि जांच में बम की सूचना की तफ़ा निकली, छदरपुर से सन्वाददाता मुकेश भारगो की रिपोर्ट उनसे हमने उनको दिखाया, और दिखाने के बाद फिर हमने पुलिस परिशासन को सूचना दी, उस परचे में लिखा हुआ था कि इस मस्जिद में बम रखा हुआ है, और और भी मस्जिदों में बम हो सकता है, इस बात को हलके में ना लें, तो लहाज़ा हमने इस चीज़ क थे पुलिस पर शचात्त पको पहुंचाया और पुलिस परशा विए का पूरा आमला आ करके और यहां पर बिवेचन चालू है, सर्चिंग हो रही है, अब उसके आगे जो भी बात निकलके आएगी, बताया जाएगा, बीडीएट का दस्ता भी आया हुआ है दिवेचना चालू है यह सुल्तानोल मस्जिद है जो मुश्किल कुशा मजार के पीछे है इसमें आज एक बजे जब नमाज पढ़ने आये हैं तो उन्होंने नमाज पढ़ने एक जगह पर देखा एक लेटर पढ़ा हुआ है जिस मुचे और बीडीडीए स्कॉर्ट के द्वारा संपूर्ण मस्जिद पर इसर की जांच की गई है आगे पीछे चेक किया गया है और किसी प्रकारी कोई संदिक स्तिती नहीं पाई गई है